PG Sanskrit semester four Kautilya Arthashastram. Topic है विद्या समुदेश आन्वीक्षिकी स्थापना अर्थात विद्या विषयक विचार। इसमें विषय की शुरुआत इस प्रकार है। आन्वीक्षिकी त्रयी वार्ता दंडनीतिश्च इति विद्या, अर्थात विद्याएँ चार हैं, आन्वीक्षिकी, त्रयी, वार्ता और दंडनीति। पहला है आन्वीक्षिकी। इसके अलावे कुछ और भी बोला गया है। त्रयी वार्ता दंडनीतिश्च इति मानवा त्रयी विशेषो यान्वीक्षिकी इति, अर्थात आचार्य मनु जो है वो अपने, उनके संप्रदाय के जो अनुयायी हैं, वे आचार्य जो बोलते हैं कि त्रयी, वार्ता और दंड नीति, इन तीन विद्याओं को वे मानते हैं। उनका मत है कि आन्वीक्षिकी का समावेश त्रयी के अंतर्गत हो जाता है। इससे पहले कहा गया कि आन्वीक्षिकी, त्रयी, वार्ता, दंडनीति इति विद्या, अर्थात विद्याएँ चार हैं, आन्वीक्षिकी, त्रयी, वार्ता और दंड नीति। इसके बाद मनु संप्रदाय के अनुयायी आचार्य जो हैं, वे कहते हैं कि त्रयी, वार्ता और दंडनीति इन तीन विद्याओं को वे मानते हैं और उनका मत है कि आन्वीक्षिकी का समावेश त्रयी के अंतर्गत हो जाता है। वार्ता दंडनीतिश्च इति वाहस्पत्य संवरण मात्रम ही त्रयी लोक यात्राविद इति, अर्थात आचार्य बृहस्पति के अनुयायी विद्वान केवल दो ही विद्याएँ मानते हैं, वार्ता और दंडनीति। उनके मत के अनुसार त्रयी तो लोक यात्राविद अर्थात दुनियादार लोगों की आजीविका का साधन मात्र है। दंड नीति रेखा विद्या यौशनसा तस्याम ही सर्व विद्यारंभा प्रतिबद्धा इति, अर्थात आचार्य शुक्र के अनुयायी विद्वानों ने केवल दंडनीति को ही विद्या माना है और उसी को संपूर्ण विद्याओं का स्थान एवं कारण स्वीकार किया है। इसके आगे है चतस्र एव विद्या इति कौटिल्य ताभि धर्म ताभि धर्म धर्मार्थो यद विद्यात तद विद्याना विद्यात्वम। किंतु यहाँ आचार्य कौटिल्य उक्त चारों विद्याओं को मानते हैं और उनकी यथार्थता धर्म तथा अधर्म के ज्ञान में बताते हैं। सांख्यम योगो लोकायतम च इति आन्वीक्षिकी धर्म अधर्मो त्रयाम अर्थ अनर्थ वार्तायाम नया आपनयो दंडनीत्याम, अर्थात सांख्य, योग और लोकायत अर्थात नास्तिक धर्म, नास्तिक दर्शन ये आन्वीक्षिकी विद्या के अंतर्गत हैं। इसी प्रकार त्रयी में धर्म अधर्म का, वार्ता में अर्थ अनर्थ का और दंडनीति में सुशासन और दुशासन का ज्ञान प्रतिपादित है। इस विषय पर आधारित एक श्लोक है जो इस प्रकार है। प्रदीपा सर्व विद्यानाम उपाया सर्वकर्मणाम आश्रया सर्वधर्माणाम शाश्वत आन्वीक्षिकी मता, अर्थात यह आन्वीक्षिकी विद्या सर्वदा ही सभी विद्याओं का प्रदीप, सभी कार्यों का साधन और सभी धर्मों का आश्रय मानी गई है। इस प्रकार यहाँ विद्या विषयक विचार जो है उसमें प्रथम आन्वीक्षिकी यह स्पष्ट होता है।